omshanti. चार मार्च की शुरुआत में आपका स्वागत है। परमात्मा में बिजी और सेवा में बिजी, ये करने से हम निरंतर सेवाधारी बन जाते हैं और निर्विघ्न भी बन जाते हैं। तो परमात्मा कहते हैं, बाप और सेवा में मग्न रहने वाले निर्विघ्न निरंतर सेवाधारी भव। जहाँ सेवा का उमंग है वहाँ अनेक बातों से सहज ही किनारा हो जाता है। मतलब कि हमें व्यर्थ बातों में इंटरेस्ट नहीं होता है। क्यों क्या हमें इंटरेस्ट नहीं होता है, क्या प्रॉब्लम है उसमें इंटरेस्ट नहीं होता है, सोल्यूशन में इंटरेस्ट होता है। एक बाप और सेवा में मग्न रहो तो निर्विघ्न निरंतर सेवाधारी, निर्विघ्न निरंतर सेवाधारी सहज मायाजीत बन जाएंगे। किसमें? एक बाप में और सेवा में मगन रहो, बाप की याद में मगन रहो और सेवा के प्लान्स बनाते रहो, सेवा के तरीके निकालते रहो, सहज मायाजीत बन जाएंगे। समय प्रति समय सेवा की रूपरेखा बदल रही है और बदलती रहेगी। रूपरेखा भी बदलती है, डिफरेंट टाइप ऑफ सेवाज होती हैं, तरीके बदलते रहते हैं, एक ही तरीके से नहीं कर सकते हैं। अभी आप लोगों को ज़्यादा कहना नहीं पड़ेगा, लेकिन वह स्वतः स्वयं कहेंगे कि यह श्रेष्ठ कार्य है, इसलिए हमें भी सहयोगी बनाओ। स्टार्टिंग में brahmakumaris में जब जाते थे औरों के पास में तो लोग सुनते नहीं थे ज्ञान को, कहते थे जादू कर देते हैं, कहते थे उटपटांग बातें करते हैं, कहते थे शास्त्र को नहीं मानते हैं, कहते थे शास्त्र से उल्टी चीज़ें बताते हैं। नहीं, शास्त्र में जो कुछ लिखा है उसको सुलझाते हैं और जादू नहीं करते हैं। परमात्मा है ही जादूगर, तो उनका जादू तो चल जाता है, इंसान थोड़ा जादू कर सकता है किसी पे। तो यह समय के समीपता की निशानी है। क्या कि अब जाकर लोग खुद ही कहते हैं कि हम आपके मंच में आए, हमें अपने मंच में आने दीजिए, हम भी कुछ कहना चाहते हैं। पहले उल्टा था, अब सुलटा। तो खूब उमंग उत्साह से सेवा करते आगे बढ़ते चलो और ऑटोमेटिकली और आत्माएं भी जुड़ना चाहेंगी, ऑटोमेटिकली आना चाहेंगी। omshanti.